OnePlus Nord Ce specifications. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, इस वीडियो पे मैं आपको OnePlus Ce 5G specifications के बारे में बताने वाला हूँ, ठीक है, कि अगर आप OnePlus CE को ख़रीदते हैं तो आपको स्पेसिफिकेशंस क्या-क्या मिलेगा, ठीक है। तो इस वीडियो पे दोस्तों बने रहिए, जितने भी स्पेसिफिकेशंस हैं हम उसको चेक करेंगे और आप तक सारे इन्फॉर्मेशन पहुंचाएंगे, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम जाएंगे अपने मोबाइल के सेटिंग पर, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करते हुए अबाउट फ़ोन पर जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं अबाउट फ़ोन पे सबसे पहला इसका प्रोसेसर आप देख सकते हैं। प्रोसेसर आते हैं दोस्तों सेवन फिफ्टी जी, ठीक है, सेवन फिफ्टी जी। यहाँ पे जो प्रोसेसर है दोस्तों वो कोई कम प्रोसेसर बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, वो कम प्रोसेसर बिल्कुल भी नहीं है। सेवन फिफ्टी जी से आप बहुत सारे गेमिंग कर सकते हैं, बहुत सारे चीज़ें आप कर सकते हैं, ठीक है, आपके मोबाइल पे। और उसके बाद आपको मिलेगा storage eight G B RAM plus one twenty eight G B इसका स्टोरेज होगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको मिलेगा सिक्स जी बी रैम का भी मिल जाएगा, ठीक है, six G B RAM plus one twenty eight G B RAM, तो वो दोस्तों प्राइस के हिसाब से है, ठीक है। तो मेरा जो है यहाँ पर एट जी बी रैम का है और इसका जो स्टोरेज आएगा वो है one twenty eight G B ROM, ठीक है। और कैमरा की अगर हम बात करें तो आपको ट्रिपल कैमरा मिलेगा, ठीक है, बैक साइड में ट्रिपल कैमरा मिलेगा। तो रियर कैमरा जो होगा आपका सिक्सटी फोर एम पी का होगा, ठीक है। आपका जो रेयर रेयर कैमरा है वो है सिक्सटी फोर एम पी और आपका जो फ्रंट कैमरा है वो है सिक्सटीन एम पी का, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पे डिवाइस नेम जो कि OnePlus Nord Ce five G है। एंड यहाँ पे आपको मिलेगा एंड्रॉयड वर्जन इलेवन, बिल्ट नंबर आपको मिल जाएगा ऑक्सीजन ओ एस का, ठीक है। ऑक्सीजन ओ एस का दोस्तों इसका बिल्ट है और इसका मॉडल आपको दिखने को मिल जाएगा यहाँ पे। एंड लीगल इन्फॉर्मेशन अगर हम देखें तो कुछ इस तरीके का ही ऑप्शन है, ठीक है। तो इसका जो स्पेसिफिकेशंस है दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बता दिया है। और ये जो फ़ोन आते हैं three point five M M jack के साथ में, ठीक है, डुअल सिम आते हैं इस फ़ोन पे। और यहाँ पे आप मेमोरी कार्ड जो है वो दोस्तों additionally add I mean externally add नहीं कर सकते, ठीक है, एक्सटर्नल एक्सपांड नहीं कर सकते आप अपने स्टोरेज को।
तो इस तरीके से दोस्तों है, और एक सिम पे आपको मिलेगा फाइव जी और दूसरे में रहेगा फोर जी, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों इसका स्पेसिफिकेशंस यहाँ पे आप देख सकते हैं। और दोस्तों इसका अगर आपको कंप्लीट जो है स्पेसिफिकेशंस पूरा डिटेल्स में ही देखना है, ठीक है, तो आपको गूगल पे भी दिख जाएगा या फिर आप अमेजोन शॉपिंग पे जाके आप चेक कर सकते हैं, वहाँ पे ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है। तो वहाँ पे भी दोस्तों आपको कंप्लीट इसका जो डिटेल्स है वो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सब आप कर सकते हैं इसके फुल स्पेसिफिकेशन। अगर आपको कंप्लीट चीज़ें चेक करना है, कंप्लीट, ठीक है, ए से लेके जेड तक अब अगर आपको चेक करना है तो आपके, आपको जो है गूगल के पास जाना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं सिर्फ आपको हाइलाइट्स करके बता दिया हूँ, ठीक है, मैं आपको सिर्फ हाइलाइट्स करके बता दिया है। तो ये फ़ोन दोस्तों काफ़ी अच्छे तरीके से काम करते हैं, काफ़ी अच्छे स्मूथ स्मूथनेस इसका मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सारे दोस्तों इसका स्पेसिफिकेशन जो कि मैंने आपको बता दिया है। एमोलेड डिस्प्ले के साथ में आपको ये जो फ़ोन है वो मिल जाएगा। और यहाँ पे बात करें बैटल ग्राउंड मोबाइल की, तो आप एच डी मोड तक खेल सकते हैं, ठीक है। अगर अपडेट आ जाते हैं तो अपडेट करने के बाद यहाँ पे आप इसको जो है एच डी आर मोड पे भी खेल पाओगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.